Friends, welcome back to our YouTube channel JK toppers academy. So यहाँ पर एक अपडेट के बारे में बात करते हैं आप स्टूडेंट के लिए। यहाँ पर इम्पोर्टेंट अपडेट है और जो बच्चा यहाँ पर सबसे पहले चैनल पर आ चुका है वो कमेंट सेशन में जो है कमेंट कर सकता है, ठीक है, उसका कमेंट का ज़रूर रिप्लाई करेंगे। और हाँ, जो आपके डाउट्स हैं वो भी क्लियर करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। हाल ही में मैंने आपको यहाँ पर बताया ही था, लेकिन फिर भी बच्चों के काफ़ी सारे क्वेश्चंस थे और बोल रहे थे कि मैम आप रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, ठीक है। तो फ़िलहाल उन ब-, वो बच्चे भी यहाँ पर सुन लें, ठीक है, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिए। फर्स्ट टाइम जो चैनल पर विजिट कर रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखिएगा, ताकि सबसे पहले आपके जो हैं अपडेट्स हैं वो सबसे पहले आपको इसी चैनल पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं, फ़िलहाल jkssb की साइट पे हैं और यहाँ पर जो है एक notification regarding document verification of additional candidates falling under consideration zone of various post. तो कुछ बच्चे जो हैं इसमें सिलेक्ट किए गए हैं, ठीक है। हाल ही में ये तो उन बच्चों के लिए होगी जिन्होंने मैंने ये डाउनलोड की थी ऑलरेडी, तो अगेन इसको डाउनलोड करके दिखाती हूँ, ठीक है। अब इसमें जो आप यहाँ पर देख सकते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बोला गया है, ठीक है। जो, अ, 19/8 को जो है ये कैंडिडेट की जो है I think exam हुआ था इनका, document verification committee of the board of the verification जो है इन बच्चों की 3/10 को है, ठीक है। 3/10 को पर शेड्यूल आपको दिया गया है और आपको साथ में अपने, अ, जो है ये, ये डॉक्यूमेंट्स आपको लेके आने हैं, कॉपी ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म की, दो passport size photo, original ID, आपकी फ़ोटो आईडी प्रूफ जो आधार कार्ड पे होती है या voter ID, PAN card, passport जो भी है, date of birth tenth marks card पे होता है, टेंथ मार्क्स कार्ड लेना है। कैटेगरी है तो कैटेगरी सर्टिफिकेट लिए, और डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, मार्कशीट्स है मैट्रिक की, ठीक है। सो इस तरह से जो है आपकी जो जो क्वालिफिकेशंस है। और ये फॉर्म जो है ये कौन से फॉर्म लगे थे यहाँ पे देखिए, ओमर बेस्ड के इन बच्चों के लिए जो है ये निकाली है रिक्रूटमेंट, ठीक है। आ, ये कश्मीर साइड, कश्मीर और जम्मू में भी है, ठीक है। जैसे जो है आइटम नंबर 323 था, ठीक है, आप उस तरह से देख लीजिए, जिसने प्लम्बर की पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, फिर सेकंड जो है मैकेनिक की पोस्ट के लिए अप्लाई किया था जिसका नाम था हरीश मेहरा, ठीक है। इनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बोला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बोला है, वेन्यू भी दिया है कि कहाँ पे आपको आना है, ठीक है। इन दो बच्चों की फ़िलहाल जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बोला है और आइटम नंबर आप चेक कर लेना और यहाँ पर जो है ये भी देख लेना, ठीक है।
कि उन बच्चों के लिए जो है ये एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर सीधा सेकंड ऑप्शन जो है एडिट ऑप्शन का, जो बच्चे यहाँ पर काफ़ी सारे जिनको डाउट्स हैं, देखिए येस नो पे तो काफ़ी सारे डाउट है बच्चों को, तो तीन दस को इसकी लास्ट डेट है। हाल ही में अभी जो है फोर डेज़ है बाकी, फ़िलहाल आज का दिन तो चला गया, कल के दिन का थर्टी सितंबर और फर्स्ट अक्टूबर, सेकंड अक्टूबर और थर्ड अक्टूबर, ठीक है, थर्ड तक जो है लास्ट दस बजे तक शाम को इसकी जो है डेट क्लोज हो जाएगी, उसके बाद एक्सटेंड नहीं होने वाली है। और आप लोग कैंडिडेट का नाम, ठीक है, अपना नाम, अपनी डेट ऑफ बर्थ और कैटेगरी और जिस आइटम में आपने अप्लाई किया है, फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी आप जो है ये चेंज नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर आपने क्या करना है, जो येस नो का डाउट है ना, येस और नो का, ठीक है, उधर यहाँ पे आपको दिया है गोरखा कम्युनिटी। आप गोरखा कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं या नहीं, देखिए फिजिकल स्टैंडर्ड तो लिखा है, लेकिन वो फिजिकल स्टैंडर्ड किसके लिए लिखा है, गोरखा कम्युनिटी के, ठीक है। वहाँ पर हाइट देखो आप, वहाँ पर हाइट कितनी दी है, वेट करो मैं आपको स्क्रीनशॉट एक मिनट शेयर करती हूँ। अब यहाँ पे देखो जो फिजिकल स्टैंडर्ड लिखा है, ठीक है, फिजिकल स्टैंडर्ड में लिखा है do you possess the request physical standard, ध्यान से पढ़िए और देखिए वीडियो को। Provisional that for the candidate belonging to the Gorkha community Bhot tribe, जिसकी कम हाइट है, शैल बी रिलैक्स्ड बाय, उसको दो साल की रिलैक्सेशन भी मिलेगी, लेकिन जो गोरखा कम्युनिटी या फिर बोट ट्राइब के हैं और उनका फिजिकल स्टैंडर्ड अगर इसमें फॉल करता है, जैसे मेल की हाइट पाँच छः है तो दो साल उनको जो है रिलैक्सेशन मिल जाएगी। फिर उसके बाद चेस्ट गर्थ दी है बत्तीस अनएक्सपेंडेड करके है, ठीक है, और चेस्ट गर्थ जो बर्थ जो दी है thirty one thirty three is to मतलब साढ़े तैंतीस जो है वो एक्सपैंड करके होनी चाहिए, और फीमेल की हाइट पाँच दो होनी चाहिए मिनिमम, कम से कम, फिर भी उनको जो है दो साल की रिलैक्सेशन मिलती है, ठीक है। तो ये उन बच्चों के लिए है, वहाँ पे इन बच्चों को जो है येस करना है, ठीक है, जो गोरखा कम्युनिटी के हैं, ठीक है। बाकी जो नहीं है उनको नो करना है, ये याद रखिए। और इसमें कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं है, आप कहीं से भी कंफर्म कर लीजिए, इसमें कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं है। ये आपको मैं लास्ट बार अपडेट दे रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो बच्चों के बहुत सारे डाउट्स हैं, yes no yes no yes no, तो यहाँ पर नो करना है, येस उन्हीं बच्चों को करना है जो गोरखा कम्युनिटी और बोट ट्राइब के हैं। और लास्ट में इसका आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए और फिर अपलोड जाके फिर एडिट होगा, ठीक है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट से, ठीक है। Bye bye students, have a nice day. Syllabus जो है वो भी आने वाला है।